अच्छे होंगे दोस्तो आज वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं एंडिंग बेगनर वह जो हॉलीवूट की है उसको में हिंदी में करने वाला हूं दोस्तो अप लोगों से रिक्वेस्ट अगर आप हमारे यूट्टू चैनल पर पहले बार विजिट कर रहे हैं तो आप हमारे चैनल को जो सब्सक्राइब करने पास में जो बहला कहना है कि इसको भी अंडर्शन पर सेट करते हैं क्योंकि मैं ऐसा ही इंट्रेटिक वीडियो लाता रहता हूं उपने चैनल पर मोवियों को जो हिंदी में एक्स्प्राइब करता रहता हूं हमारे में क्यारेक्टर का एक साथ दो लोगों के साथ अफेर हो जाता है पर यह दोना एक दूसरे के बहुत ही अच्छे फ्रेंड्स थे है प्रॉलम तब आई जब वो ब्रेंगन्ट हो गए हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको इंडिंग बिगिनिंग्स ये 2019 गी एक हॉल्वोड मूवी एक्स्प्रेंड करने वाला हूं ये एक बहुत ही कॉम्प्लेक्स मैसेज के साथ आती है तो अंतक इस वीडियो को ज़रूर देखेगा अब बिना अगजिदेरी के लेना चाहती थी इसिस्टर की घर बर भी उसके एक छोटी सी बेटी है जिसे अधनी आंक आना बहुत अच्छा लगता है य अपने boyfriend को अभी भी मिस करती है वो पहले art gallery में काम करती थी उसे painting वे कर रहा है इस अब चीज़े बहुत ही अच्छी लगती है तो एक class उटने जॉइन किया है जहाँ पर उसके कुछ friends है इन friends से उसने बात की कहा कि मुझे लगा था कि मुझे से शादी करूँगे हम हमेशा एक साथ रहेंगे उसे अब लगने लग क्या था कि वो भी अपनी मदर की तरह पूरी लाइफ सिर्फ प्यार ढूणने में बिता देगी उसकी मदर ने जब divorce लिया तो उसके बाद उसके बहुत सारे boyfriend थे कभी भी एक जगा पर वो settle नहीं थी अब डैफनी decide करती है dating से हो six months के लिए break लेगी अपना freedom हो enjoy करेगी वो आजकल फिर से new job ढूणने की try करती है पर कही भी उसे job नहीं मिलता अब Christmas आ चुका था तो अपने मदर से हो मिलने के लिए गए मदर का अब और एक new boyfriend है मदर को लग रहा था कि डैफनी अब भी अपने boyfriend के साथ है और वो नहीं आया डैफनी जब उसे बताती है तो मदर ने कहा कि मुझे लगाई था कि वो तुमारे लिए perfect नहीं है जैसी fire एक relationship में होनी चाहिए ऐसा उसमें कुछ भी नहीं था इसी बात पर सोचते हो है डैफनी को अपने boyfriend का और उसका एक flashback याद आया उसे लगता था कि उनकी relationship एक old couple की तरह हो गई है वो कभी new cheese try नहीं करते 31 December को डैफनी के sister ने एक party रखी थी डैफनी के कोई भी friends नहीं तो अकेली खड़ी थी तब इसके पास Frank आ गया अपने आपको उसने introduce कर वाया वो पुछता है तुम यहाँ कर क्या रही हो डैफनी ने कहा कि मैं ज़रा break ले रही हो फ्रैंग ने बुछा तुम किस से छूप रही हो डैफनी सिप चाहती थी कि फ्रैंग को उसे अकिला छोड़ते पर फ्रैंग ज़रा दूर जाकर उसे बात करता है वो बहुत ही funny और charming था पर डैफनी ब्रेक पर है तो जादो उसे बात नहीं करती आगे बार टी में वो हमारे और एक main character Jack से मिली Jack से पहले डैफनी ने बात की थी उसे पता था कि Jack एक writer है Jack भी डैफनी को देखते हुए पहचान गया उसे पता था कि डैफनी आर्ट में कुछ काम करती थी बातो बातों में डैफनी के थी कि वो अपनी sister के साथ रह रही है पिर उसके boyfriend के साथ उसका जो भी सब हुआ था इस सारी बाते उसने Jack को बता दी उसे उसे पहचान दी थी तो उसे बात करना उसे बहुत ही easy लगा Jack डैफनी को समझाता है तुम अपने आपको बुरा फिल करा रही हो तुम्हे लगता है कि तुमने कुछ गलत किया पर इसा कुछ भी नहीं होता हम अगर खुद के बार में सोचे तो हमें हमेशा लगता रहता है कि हम बुरे हैं पर इसा कुछ भी नहीं होता दैफनी को जैक की बाते बहुत अच्छी लगी थी अगली दिन मौर्णी में फ्रैंग ने डैफनी को मैसेच किया उसने उसे गम की गाने भेज दिये थे डैफनी ने पूछा कि तुम्हें नंबर कैसे मिला फ्रैंग ने आगे पूछा कि क्या अब भी तुम सोबर हो डैफनी कहती कि मैं ठीक हूँ अगले दिन जब वो अपने टेंपरेरी काम पर थी तो वहाँ पर जैग आकर उसे मिलता है जैक ने उसे पूछा क्या तुम मेरे साथ ट्रिंग पर आओगी डैफनी कहती है कि आज कल में कुछ भी ट्रिंग नहीं करें पर तुम्हें कमपनी देने के लिए मैं आ सकती हूँ इनकी फिर डेट फिक्स होगी पर डैफनी ने क्लियर कर दिया कि सिर्फ एज़ फ्रेंडी डेट पर जा रहे है डेट पर जैग डैफनी से कहता है तुम मुझे बहुत ही अलग लगी मुझे तुम्हें जानना था एक long conversation चाहिए थी इसके बाद इसके बाद अलग अलग चीज़ों को लेकर ये दोनों बहुत बाते करते है डैफनी पॉट्स पर डिजाइन करको उन्हें सेल भी करती थी उसे बहुत अच्छा लगता था तो ये भी जैग को उसने दिखा है जैग कहता है कि तुम बहुत ही amazing हो ये जब बात कर रहे थे तब डैफनी को फ्रैंक का message आता है उसने उसे मिलने के लिए बुला है फिर जगा fix करकर फ्रैंक और डैफनी अगले दिन मिले फ्रैंक उसे कहता है तुमने मुझे बहुत दर्द पहुचा है मुझे ना कहा और जैग के साथ डेट पर गए डैफनी कोई बात समझ में नहीं आती तो फ्रैंक ने कहा कि जैग मेरा best friend है डैफनी इसके लिए sorry कहती है उसने कहा वैसे भी सब चीज़ों से मैं break लेना चाहती हूँ वो फिर से relationship को complicate नहीं कर सकती उसने कहा मुझे तुम दोनों से बात नहीं करनी चाहिए वो यहाँ से जाने वाली थी इससे पहले एक दूसरे को hug करते है और directly kiss करने लग गया इन दोनों की first meeting से एक दूसरे में attraction बहुत ही powerful था तो directly intimate हो जाते है अगली दिन डैफनी को Jack का message है उसमें लिखा था कि Frank और मेरी बात हुए सब कुछ ठीक है जादा वरी मत करो डैफनी फिर Frank से बुछती है तुमने उसे क्या बता है Frank कहता है उसे जादा कुछ पता नहीं है डैफनी फिर Frank को बता देती है कि वो कोई भी relationship नहीं चाहती है वो एक दूसरे को date नहीं कर सकते है इसके बाद डैफनी को Jack का message आता है इसमें लिखा था यह मुझे लगता है कि हम दोनों में कुछ special है इसे और भी explore करना मुझे अच्छा लगेगा इस पर उसने ज़रा सोचा और अली दिन Jack के पास date पर आ की यह दोनों realize करते है कि जब एक साथ होते हैं तो बहुत ही comfortable होते है बहुत सारी बात ही करते हैं दोनों को smoking अच्छी लगती है डैफनी ने Jack से बुचा तुम और Frank के दोनों कैसे दोस्त हो Jack कहता है कि हूँ मेरा best friend है पर फिर भी मैं उस पर ज़्यादा depend नहीं कर सकता वो कभी भी गायव हो जाता है उसने मुझे पैसे लिये थे पर कभी भी वापस नहीं किया उसकी लड़कियों के साथ अच्छी relationship नहीं बन बाती है उसकी last girlfriend उसके वज़े से पूरी दरीके से बरबात होके इन दोनों को actual में एक दुसरे के साथ connection महसुस हुआ था तो आज रात दोनों intimate हो जाते है अगली दिन डाफनी अपनी नीश को जब स्कूल सी घर लेकर आई तो उसकी sister उसके husband में जगड़ा चल रहा था डाफनी बहुत दिनों से उनके घर पर रह रही है इस sister के husband को अच्छा नहीं लगता डाफनी ने सब बात सुन ली थी उसके ex-boyfriend ने उसे marriage proposal के लिए ring दी थी इसे sell करकर जो भी पैसे आते हैं इसे और rent पर house ले लेती है moving करते हो अपने सब चीजों में उसे ex-boyfriend का एक later मिला उसमें लिखा था कि शायद हम एक दूसरे से दूर से ले गए हो पर अगले जनम में हम फिर से एक दूसरे को ठून दी लेंगे वो भी believe करता था ये डाफनी उसके लिए perfect थी वो उसे एक commitment चाहता था शायद डाफनी इसके लिए ready नहीं थी इसी वज़े से उनका break up हो गया अब अगले को scenes में हम देखते हैं डाफनी और Jack की relationship आगे बढ़ रही थी एक दिन Frank का उसे message आता है कहता है तुम तो अच्छी दरीगे से move on कर चुकी हूँ डाफनी कहती कि मैं process में हूँ डाफनी लिखती कि मैं तुमारे बार में सोच रही थी अब कुछ दिनों के लिए Jack जरा काम से बाहर जाने वाला था Jack का dog कहा रहीगा ये एक problem था तो डाफनी कहती है तुमारे यहाँ आकर रह सकती हो Jack ने कहा कि Frank उसका खैल रख सकता है आज राथ Jack ने एक party रखी थी तो उसमें Frank भी आया आज राथ हम देख सकते हैं कि Frank और डाफनी की नजर सिर्फ एक दूसरी पर ही थी है एक दिन Frank डाफनी के घर पर आ गया कहता है Frank के dog को अब तुमें समालना पड़ेगा वो trip के लिए कहीं दूर जा रहा था डाफनी कहती कि मेरे apartment पर dogs रखना allowed नहीं है पर फिर भी Frank उसे force करकर रख कर जाता है थोड़ी देर में फिर से वो वापस आया dog की leash देने के लिए ये दोनों एक दूसरी पर frustrated थे तो directly kiss करने लग गया वही पर intimate हो जाती है Frank ने डाफनी से बुचा क्या तुम मेरे साथ चल सकती हो डाफनी ने भी इसके रहे हा कह दिया ये दोनों फिर बहुत सारे अलग अलग प्लेसे स्कूल में एक दूसरी के साथ enjoy किया एक रात Frank डाफनी को एक party पर लेकर रहा है सब carry-o के कर रहे थे तो डाफनी को भी force किया जाता है उसने एक अच्छा सा गाना गया पर अचनक से Frank वहाँ से उठकर चला गया था डाफनी उसे देखने के लिए गई तो नोटिस करती है Frank ड्रक्स कर रहा है ये बात उसे सही नहीं लगती उसनों से confront किया Frank ने कहा कि मुझे fight मत करो हमारी relationship इतने अच्छी चल रही है इसे बरबाद क्यों करना इस तरीकी की friends की आदोतों की वज़े से डाफनी उसके साथ रहे नहीं सकती तो उसे वो break up कर लेती है उसे घर वापस आने में ज़रा लेट हो गया था वो realize करती है कि आज तो उसकी sister का baby shower है वो लेट पोची तो उसकी sister की friends उसके पीछे बहुत ही बुरा कह रही थी डाफनी को अच्छा नहीं लगता तो चली जाती है सारी situation को लेकर डाफनी ने अपने friend इंग्रिट से बात की इंग्रिट पूछती कि ये सब हुआ कैसे डाफनी ने कहा कि वही तो question है ये सब हुआ कैसे है अब नेक्सी में हम देखते है इस जैक अपने trip से वापस आ गया था डाफनी उसे फ्रैंक के बारे में कुछ भी नहीं बताती है वो ज़रा बूर हो रही थी तो जैक से गयती है चलो आज राथ हम डांसिंग पर जलते हैं क्लब में उसने एक पुराने कोवरकर को नोटिस किया उसे एक राथ याद आती है जब वो ट्रंक हो गई थी तो यही कोवरकर उसे अपने घर लेकर गया था उसने उसे जबर्दस्ती करने की कुशिश की थी पर डैफनी ने उसे रोक लिया था उस इंसलेंट के बाद वो डिस्टब हो गई थी पर आज राथ उसकोवरकर के आखों में आखे डाल कर उसे वो डरा देती है आज कल जैक के साथ उसके रिलेशनशिप अच्छी चल रही थी एक दिन उसे ज़रा अजिब लगने लगया तो उसने प्रेइडनसी टेस्ट करवाई तो एक पॉजिटिव आती है वो घर पर आई तो जैक उसे एता है कि मुझे एक अलग कंट्री में एक बहुत ही अच्छी जॉब के आफ़र आ गई है वो बहुत ही एक्साइटेड था और डैफनी के साथ लॉग डिस्टन रिलेशनशिप कंटिनू करने के लिए रेडी था वो मन्त में एक दो बार उसे मिलने के लिए आ जाता इस तरीके से वो रिलेशनशिप कंटिनू कर सकते थे डैफनी इस बच्चे को लेकर बहुत ही कन्फ्यूज थी वो जैक को फ्रैंक के बारे में सब को सच सच बता देती है उसे पता नहीं था कि बेबी किसका है जैक इस बात से बहुत हर्ड हो क्या उसे घर से निकाल देता है डैफनी अपने फ्रेन इंग्रिट के पास आई उसे सब कुछ इसे बता देती है उसे समझ में नहीं आता कि इस बेबी को उसे रखना चाहिए या अबॉट करना चाहिए इंगरीद उसे बताती है कि तुम कुछ भी डिसीजन लो तुम्हारे आगे की लाइफ अच्छी ही होगी पर एक बात ध्यान रखना तुम हमेशा प्यार ढूनती रही तुम्हें लगता है कि तुम्हें कोई भी प्यार नहीं करता पर अब तुम इस बेबी पर प्यार कर सकती हो ये बेबी हमेशा पूरी लाइफ तुमसे प्यार करता रहेगा ये बात डैफनी को समझ में आए और वो डिसेड करती है कि इस बेबी को रखने वाली है इसके बाद वो जैक से मिली उसने का मैंने लाइफ में लोगों को बहुत हर्ट किया है अब वो किसी को भी हर्ट नहीं करना चाहती इस बेबी की वज़े से लाइफ में उसे एक अलग परस्पेक्ट्टू मिला है अब वो एक बेटर परसन बनना चाहती थी जैक उसके लिए खुश था पर वो डैफनी के लिए कुछ भी कर नहीं सकता उसकी लाइफ का पार्ट बन नहीं सकता आजकर डैफनी छोटे बच्चों को देखती है उसे बहुत ही अच्छा लगता है अपनी नीज के साथ जो भी वो टाइम स्पेंट करती थी वो भी उसके लिए स्पेशल था नेक्सिक में हम देखते हैं उसकी मदर का जो एक्जिस्टिंग बॉइफरेंट था उसके साथ वो शादी कर लेती है डैफनी सब लोगों से दूर एक जगा पर बेटी होई थी तो उसके पास उसकी मदर आए वो से कहती है तुम्हें लग रहा होगा कि मैंने लाइफ में बहुत सारी मिस्टिक्स की है मैंने जो भी किया अपने लिए अलग-लग लाइफ पार्टनर ढूनती रही मैंने सिर्व ये तुम्हारे लिए किया था तुम्हें फादर का प्यार मिल सके ये बहुत ही इंपोर्टन था डैफनी ने अब अपनी मदर को माफ कर दिया था वो एक दिन अपने ओल जॉब पर कॉल करती है उसने जो भी सिच्वेशन थी ये सही से समझा दिये वो जॉब उसे फिर से वापस मिल जाता है और इसके बाद थोड़ा डाइम बीच चुका है बहुत दिनों बाद एक दिन शॉपिंग करती है उसे फ्रैंक मिला फ्रैंक उसे देखकर बहुत ही सप्राइज था वो आज कल किसी और के साथ है पर डैफनी को मैसेज करकर एक जगा पर मिलने के लिए बुलाता है उसने पूछा कि क्या ही बेबी मेरा है डैफनी कहती है कि मेरी बेटी सिर्फ मेरी है जैक और फ्रैंक दोनों से छोड़कर चले गए तो अब वो किसी के साथ भी उसे पाटना नहीं चाहती फ्रैंक को सुनकर बहुत अच्छा लगा उसने रियलाइस किया था कि लाइफ में फादर बनने के लिए अब वो रेडी था नेक्सिक में डैफनी ने अपने एक्स बॉइफरेंट को लेटर लिखा अब इतने सारे टाइम के बाद वो फाइनली मुवाण कर चुकी है वो एक दिन जब उन्हीं मदर के साथ थी तो मदर ने कहा तुम मेरे साथ आकर रह सकती हो मुझे तुमारा खया रखना है तुमारे बेबी को समालना है अपनी मदर का सापोट ये डैफनी को बहुत अच्छा लगा और इस बात के लो मान गी वो अगवी भी लाइफ में सेटल नहीं थी एक मुमेंट पर उसे कुछ अलग चीछ चाही थी तो एक मुमेंट पर अलग पर अब उसने ही रिलाइस किया है ये जिस मुकाम पर वो है वो ही ठीक है वो इसे भागना नहीं चाहती आगी की लाइफ भी अच्छी होगी वो इस मुमेंट में खुश थी इसे के साथ ये मुवी एंड हो जाती है इस मुवी में डैफनी को लगता था कि उसे सचा प्यार कोई भी कर नहीं सकता उसकी सिस्टर, मदर, उसके बॉइफरेंड कोई भी उसके लिए हेलफफुल नहीं है जब वो ब्रेगनांट हुई तब उसने रिलाइस किया ये जो प्यार उसे नहीं मिल पाया ये प्यार वो अपनी बेड़ी को दे सकती है बच्चे भी अपने पैरन्ट से हमेशा प्यार करते है इस रियलाजेशन की वज़े से डैफनी को अपनी लाइफ में एक स्टेविलेटी मिली इसी के साथ आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आपको अच्छा लगा तो प्लीज से लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा ये बहुत सारी मुवीज लेकर आदे रहे तो तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकोन दोन में मत भूलिएगा हम फिर से मिलेंगे और एक नमू के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप उपने आपका ख्यार रखिया